Hello friends, welcome back to my channel Bsc nursing all subject. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Madhya Pradesh medical science university Jabalpur, Madhya Pradesh medical science university Jabalpur के question paper की बात करेंगे, जो कि मेरा Bsc nursing first year 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग psychology 2020 Bsc nursing first year की question paper की बात करेंगे। ओके friends, हमने आप लोगों के लिए Bsc nursing first year से रिलेटेड हर एक 2019 और 2020 के सारे question paper को अपने channel पे अपलोड किए हैं, आप उन्हें भी जाके देखें। ओके, अभी हम लोग बात करते हैं psychology question paper की। psychology question paper के लिए जो टाइम होते हैं वो थ्री आवर्स होते हैं और ये इसके मार्क्स टोटल सेवेंटी फाइव होते हैं। इसके बाद आते हैं आपके इंस्ट्रक्शंस। आपके यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शंस है वो आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं और आप नहीं भी जानते हैं तो आप इस इंस्ट्रक्शंस को पढ़ लें। हम लोग बात करते हैं क्वेश्चंस की। तो साइकोलॉजी में एक चीज़ देखा गया है कि साइकोलॉजी में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो क्वेश्चंस एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं। रिलेटेड तीन क्वेश्चंस पूछते हैं एक से। यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है उसमें पूछे हैं डिफाइन लर्निंग और लर्निंग से रिलेटेड दो और क्वेश्चंस पूछे हैं। Okay, write down the process of learning and see write theories of learning in details. Just second questions जो है वो मेरा है डिफाइन मेमोरी और मेमोरी से रिलेटेड दो और क्वेश्चंस पूछे हैं, explain type of memory and write factor influencing of memory. But यहाँ पे जो मार्किंग है वो मार्किंग अलग-अलग है। Define memory two marks and next six और सेवन मार्क्स ऐसे पूछे हैं। एंड क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है define guidance of counselling and B है मेरा write importance of counselling in nursing. Okay friends, अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्थ की बात करते हैं तो वो है define mental health and mental hygiene and question number B है मेरा what are the warning sign of poor mental health. Okay, अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात करते हैं जो टोटल ट्वेंटी फाइव मार्क्स के हैं एंड शॉर्ट नोट्स लिखने हैं। वो मेरा फर्स्ट है importance of psychology for nurses, B है मेरा psychology of old age person, C है मेरा promotion of mental health, D है डिफेंस मैकेनिज्म, ई है कॉन्फ्लिक्ट्स और एफ है मेरा मोटिवेशन, जी है मेरा role of nurse in psychological assessment. Friends, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में जो कुछ, कुछ है जैसे कि importance of psychology for nurses, psychology of old age person, motivation, role of nurse in psychological assessment, यहाँ पे जो ये सारे क्वेश्चंस पूछे हैं ये सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं जो कि आप लोग गाइड या फिर बुक पढ़ते होंगे तो आपको पता लग ही जाता होगा कि ये साइकोलॉजी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और ये हर साल इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछते हैं। यहाँ पे जो आपका पूछा है मोटिवेशन, यहाँ पे मोटिवेशन का मतलब होता है कि आप हॉस्पिटल्स में पेशेंट को कैसे मोटिवेट करते हैं। पेशेंट बीमार होते हैं तो पेशेंट को पॉजिटिव फील करने के लिए आप उसे मोटिवेट करते हैं ताकि वो पॉजिटिव फील करे और अब उसकी जो तबीयत है वो जल्दी ठीक हो जाए। तो आप उसे कैसे मोटिवेट करते हो, इसके फील्ड मतलब इसके बारे में आप यहाँ पे लिखोगे। ओके, तो इस तरह ये आपकी साइकोलॉजी के लिए, आप साइकोलॉजी का ये सारा क्वेश्चंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके फ्रेंड्स, इसके अलावा मैंने बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं, आप उसे ज़रूर जाकर देखें ताकि वो आप लोगों के एग्ज़ाम के लिए के प्रिपरेशन में आपको हेल्प कर सके। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उस उन्हें भी उनके एग्ज़ाम की प्रिपरेशन में उन्हें अच्छा मदद मिल सके। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियोस में, तब तक के लिए thanks for watching and keep studying.